सरकार की योजनाओं को लेकर क्या बोले सहरिया छात्र संघ प्रदेशाध्यक्ष नेतराम देवरिया। खबर कराहल से है, जहां सहरिया क्रांति के जिला अध्यक्ष ने एक पोस्ट वायरल करके उनके छात्र संघ से इस बार विजयपुर से विधायक के लिए उम्मीदवार उतारने की बात कही है। उन्होंने बात करते हुए बताया कि सरकार की योजनाएं जो हम आदिवासियों के लिए चल रही हैं, उनका ठीक तरह से क्रियान्वयन स्थानीय प्रशासन द्वारा नहीं किया जा रहा है। सरकार ने हमारी सीधी भर्ती प्रक्रिया को बंद कर दिया है। देवरिया जी ने सरकार के विकास पर तंज कसते हुए कहा कि आदिवासी विकास खंड कराहल में हमारे समाज की धर्मशाला तक नहीं है। कोई भी संस्थान हमारे आराध्य बिरसा मुंडा जी के नाम से नहीं है। आदिवासियों पर हर रोज अत्याचार बढ़ता जा रहा है। हमारे जंगलों तक से हमें बेदखल किया जा रहा है। विभाग झूठे मुकदमे दर्ज करवाने की धमकी देता है। हमारी जमीनों पर से दबंगों के कब्जे नहीं हटाए जा रहे हैं। बस हमारे समाज का उपयोग वोटों के लिए हर राजनीतिक दल करता हुआ आया है। इस बार इन सब सरकारों के खोखले वादों से तंग आकर उन्होंने सभी समाज की मदद से खुद का विधायक चुनने की बात कही।
आज हमारे साथ मौजूद हैं वो शख्सियत जो कि सहरिया छात्र संघ के प्रदेश अध्यक्ष हैं, सहरिया क्रांति के श्योपुर से जिला अध्यक्ष हैं, युवाओं के काफ़ी पसंदीदा चेहरा हैं। जी नेतराम देवरिया जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी विक्की भैया, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो कि हमको fast samachar के माध्यम से इस मंच पे बोलने का मौका मिला।
जी नेतराम जी, आप राजनीति करते हैं जिले में, प्रदेश लेवल के नेता हैं आप छात्र संगठन के। आपके बारे में कुछ सुनने को आ रहा है, आपकी एक पोस्ट वायरल हो रही है कि छात्र संगठन आपके समाज का कुछ बड़ा करने वाला है। सुनने में आ रहा है कुछ विधायकी के टिकट के लिए भी दावेदारी पेश की जा सकती है। क्या मामला है ये, क्यों ऐसा कर रहे हैं?
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल आपने सही सुना है। हमारा छात्र संगठन के माध्यम से हम एक ऐसा चेहरा को लाना चाहते हैं ताकि चुनाव आ रहे हैं उसके लिए हम एक प्रत्याशी ऐसा है जो हमारे छात्र संगठन से हम उसको विधायक के लिए मैदान में उतारेंगे।
ऐसा आप क्यों करना चाहते हैं?
ऐसा इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि जो हमने सरकार को भी देखा है, आगे भी देखा है, पीछे भी बहुत सारी सरकार बनी और बन के चली भी गई। अब हमें ऐसा, ऐसा सरकार को बनाना है कि जो हमारी सुने।
एक युवा होने के नाते आगामी विधानसभा चुनावों में क्या ऐसे मुद्दे हैं जिनके लिए आप ये करने के लिए उतारू हुए हैं?
जी हम हमारे संगठन के जी बिल्कुल, क्योंकि हम इस वजह से अपने प्रत्याशी चुनाव में घोषित कर रहे हैं। क्या है कि जो बनी है उसने हमारी आवाज़ उठाई नहीं है और अभी भी हमारे अधिकतर बेरोजगार युवा हैं, उनको अभी तक कोई नौकरी अभी तक नहीं मिली है। इसलिए हम अब हमारे संगठन के माध्यम से एक प्रत्याशी बनाना चाह रहे हैं।
मौजूदा विधायक हैं यहाँ पे सीताराम जी, बीजेपी से विधायक हैं, आप ही के समाज से आते हैं। क्या राय रखते हो आप विधायक जी के बारे में?
जी बिल्कुल, सीताराम जी हमारे ही समुदाय से आते हैं और आदिवासी क्षेत्र के विधायक हम ही छात्र संगठन के द्वारा उनको बनाया गया था। उनके माध्यम से हम छात्र संगठन का समर्थन मांगा था उन्होंने आगामी चुनाव के लिए, तो हमने उनको समर्थन दिया। बिल्कुल दो साल पहले भी उन्होंने चुनाव लिया, लड़ा था, लेकिन कोई रिजल्ट नहीं, जीरो रिजल्ट आया था। अब जबकि जो 2018 का चुनाव था तो हमारे संगठन से उन्होंने समर्थन मांगा था कि आप हमें समर्थन दो, आपकी आवाज़ को मैं प्रदेश लेवल तक ले जाऊंगा, मुख्यमंत्री जी तक ले जाऊंगा, लेकिन कोई मतलब नहीं, कोई रिजल्ट नहीं।
नेतराम जी, एक सीधी भर्ती प्रक्रिया चला करती थी पहले, हमने देखा 2017-18 के समय काफ़ी लोग श्योपुर में नौकरी कर रहे हैं आपके समाज से, सीधी भर्ती से वो लगे हैं। सीधी भर्ती बंद हो गई है, क्या कहना चाहते हो इस बारे में?
जी पहले कई साल पहले 2018 तक तो सीधी भर्ती हुई थी, लेकिन अब सीधी भर्ती होना बंद हो गया है, जिससे हमारे समुदाय के आदिवासी लोग काफ़ी संख्या में बेरोज़गार हो चुके हैं। अब पहले भी भर्ती होती थी तो हमारे ज़िले में काफ़ी मतलब थोड़ी आठवें पास, दसवें पास, बारहवें पास के युवाओं को नौकरी का रोज़गार मिल जाता था, लेकिन अब 2018 के बाद से ही सीधी भर्ती प्रक्रिया बंद हो चुकी है। इस वजह से हमारे लाखों संख्या में श्योपुर ज़िले के आदिवासी बेरोज़गार हो चुके हैं।
सीधी भर्ती प्रक्रिया 2018 के बाद आपके विधायक जी ने कोई प्रयास नहीं किया इसको लागू कराने में?
जी अगर विधायक जी चाहते तो हमारी भर्ती 2018 के बाद में चालू हो जाती, लेकिन विधायक जी ने एक दो बार ही शायद मुख्यमंत्री जी से ये बात को रखा होगा। अगर वो चाहते तो विधायक भी हमारा आदिवासी है, अगर विधायक हमारा आदिवासी होने के नाते आदिवासी भाइयों को संख्या में नौकरी लग जाती, लेकिन अभी तक कोई नौकरी हमारे 2018 के बाद में आदिवासियों की नौकरी देखने को नहीं मिली है।
नेतराम जी, सरकार, भाजपा की सरकार आपके विकास कार्यों के लिए बहुत सारे कार्य कर रही है, ऐसा हमने देखा है। श्योपुर जिले में कई योजनाएं चल रही हैं आदिवासी उत्थानों के लिए कि ये इनकी जाति ज़्यादा विकास करे। आप उनकी योजनाओं से खुश क्यों नहीं हैं?
जी सरकार के माध्यम से जो योजना चलाई जा रही हैं वो केवल कागज़ों में ही चल रही हैं, हमारे स्तर तक आदिवासियों के पास तो पहुंचती नहीं है। धीरे धीरे जो योजना चलती हैं वो कागज़ों में ही सिमट कर रह जाती हैं। आदिवासियों तक अगर सरकार सीधी योजना पहुंचाती तो हमारा विकास होता। सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन जो काम कर रही है वो केवल ऊपर तक कर रही है, धरातल पर नहीं हो पा रहा है ये काम।
ये कि बंद फाइलें रह जाती हैं, बंद फाइल क्यों रह जाती हैं जब योजनाएं आती हैं तो? सरकार तो उसको देखती होगी कि ये योजनाएं जनता तक जा रही है क्या?
जी बिल्कुल, सरकार तो योजनाओं को भेजती है, लेकिन जो सरकार, जो हमारे ज़िले लेवल के अधिकारी होते हैं वो वो क्या है कागज़ों में, और जो कुछ नेता होते हैं वो बंद लिफाफे में योजनाओं को बंद कर देते हैं और पैसों का बंदर भी होता रहता है।
नेतराम जी, किन मुद्दे, क्या मुद्दे हैं ऐसे जिनको लेके आप चाहते हैं कि क्षेत्र में उनकी ज़रूरत है, वो विकास होने चाहिए? क्या मुद्दे हैं ऐसे?
जी, हमारा सबसे पहले मुद्दा तो शिक्षा का स्तर है। देखिए, अगर एजुकेशन अच्छा होगा, प्राइवेट स्कूलों में आप देखोगे अच्छी बेहतरीन सुविधाएँ, लेकिन सरकार की जो स्कूल देखेंगे उनका छत कहीं से टपक रहा है बरसात में हमारे बच्चे आदिवासी में, हमने भी भ्रमण किया है स्कूलों में, हमारे छात्र संगठन हर गांव में जाता है, स्कूलों को देखता है, लेकिन इस जब हम रिजल्ट देखने के लिए जाते हैं स्कूलों में कि कहीं स्कूल की बाउंड्री टूटी है, कहीं स्कूल का छत टूटा है, कहीं मास्टर दो दो बजे फरार हो रहे हैं। अगर एजुकेशन में सबसे पहले सुधार किया जाए तो बिल्कुल हमारे समाज आगे बढ़ सकता है। और जैसे कि आप नंबर दो स्वास्थ्य में, अस्पताल में बहुत सारी सुविधा तो दे होती हैं, लेकिन जो हमारे पेशेंट होते हैं सोपुर यहाँ से कराल से उनको रेफर कर दिया जाता है सोपुर के लिए, सोपुर से उनको इलाज नहीं मिलता है तो उनको कम बारह कोटा ग्वालियर बाहर भेजना पड़ता है। अगर स्वास्थ्य की अच्छी सुविधा, बेहतरीन सुविधा हमारे ज़िले में ही मिल जाए, ये रोड सड़कें देखेंगे मुख्यमंत्री सड़क योजना तो यहाँ तक तो सही है, लेकिन गाँवों में जाकर देखें आप तो बिल्कुल सफा। बरसात में तो हमारे मोहल्लों में, गलियों में बेचारे बच्चे ऐसे जाते हैं भींगते भींगते, कीचड़, कहीं गोबर, रास्ते में जाते जाते बस बच्चा भी पूरा गंदा हो जाता है। और पंचायत से भी हम लोगों ने कई बार कहा है कि देखो पहले हमारे सड़कों को, गांव की गलियों को, नालियों को ठीक करवाएं, लेकिन पंचायत भी हमारी कोई सुनवाई नहीं करती है। और दूसरी ये आप इन समस्याओं को अधिकारी देखते ही नहीं है। जैसे कि आप देख लो लाइट की समस्या, जब बरसात के दिनों में लाइट का खम्मा आंधी तूफानों से टूट जाता है तो डीपी फूक जाती है। डीपी को भी हम ग्रामीण लोगों के द्वारा ही ठीक करवाया जाता है। पंद्रह पंद्रह दिन हो जाते हैं, एक एक महीना भी हो जाता है कभी कभी तो ख़राब होती रहती है, तो उसको भी पैसा चंदा इकट्ठा करके गांव वाले ही खुद ही सुधरवा के लाते हैं, तब जाके वो लाइट आ पाती है।
नेतराम जी, आपने कमियां तो गिना दी क्षेत्र की, आप विकास कार्य भी तो देखिए। बीजेपी सरकार ने इतने विकास कार्य किए हैं आदिवासियों के लिए, आदिवासी विकास खंड में, वो आपको नहीं दिखते हैं क्या?
जी, मुझे तो ऐसा कोई दिख नहीं रहा है कि जो हमारे आदिवासियों के लिए सरकार ने किया हो। हाँ, किया होगा, लेकिन हमें तो हमारे नाम से जो विकास खंड है, आदिवासी विकास खंड के नाम से जाना जाता है, ऐसा विकास खंड मुझे कागज़ों में ही दिख रहा है, धरातल पे तो दिख ही नहीं रहा। आप देख लीजिए, अगर हमारा विकास खंड होता आदिवासियों का तो हमारी कोई चीज़ बता दो यहाँ पर, हमारी कोई स्मृति पुरानी जो संस्कृति होती है वो दिखा दो हमारा, जबकि हमारे नाम से जाना जाता है आदिवासी विकास खंड। तो देख लो आप, एक धर्मशाला देख लो, धर्मशाला तक नहीं है हमारी आदिवासियों की। और बिरसा मुंडा जिस जो कि हमारे पूजनीय माने जाते हैं, भगवान माने जाते हैं, हर बरस हम कार्यक्रम सी में या कोई प्राइवेट बिल्डिंगों में करते हैं। अगर बिरसा मुंडा जी का हमारे कोई इस इस संस्थान बनवा देते सरकार तो हम जो कार्यक्रम करते हैं हम लोग वहाँ पे ही कर लिए। अब देखो आप जो भी विकास कार्य कह रहे हैं, कुछ भी विकास कार्य नहीं है। हम तो तभी विकास कार्य माने जाएँगे जब हमारे यहाँ करहाल में आदिवासी विकास खंड में बिरसा मुंडा जी की प्रतिमा स्थापित करो और एक धर्मशाला आदिवासियों के नाम निकालो, ताकि जो हमारे जो भाई लोग आते हैं मजदूरी कर कर के गुजरात में कहीं बाहर प्लान रोज़गार के नाम पे तो आप ज़ीरो लगाए, रोज़गार करने के लिए गुजरात अभी भी प्लान कर करने जा रहे हैं। देखो बाहर सुपाड़ में जा रहे हैं, सांप बिच्छू काट लेता है, मर जाता है, लेकिन कोई लाभ ही नहीं मिलता है। दस दस महीना हो जाते हैं बेचारा, वो कहता है कि हमें लाभ मिलेगा सरकार से, लेकिन कोई लाभ नहीं मिलता है। केवल यहाँ पे तो आप देख लो वोट की राजनीति है, केवल वोट मांगने के लिए आ जाते हैं, हमें तो वोट चाहिए। उसके बाद में ना समाज से पूछते हैं कि तुम्हारे साथ क्या हो रहा है।
देखने को आया था एक बार कई समय पहले आप मुख्यमंत्री जी से मिलने के लिए भोपाल भी गए थे, क्या मामला था वो?
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, हम भोपाल गए थे। हमेशा युवाओं के लिए हमने संघर्ष भी किया है और करते भी रहेंगे आगे भी। उनकी आवाज़ को उठाई है हमने। जब जब युवा कहते हैं कि हमारी ये मांग है, ये समस्या है, अगर ग्रामीण लेवल की समस्या होती है तो उसको तो हम यहाँ पे ही सभी लोग यहाँ पे ही सुलझा लेते हैं। लेकिन जब प्रदेश लेवल की बात आई थी तब युवाओं युवाओं की आवाज़ के लिए हम लोग कम से कम हज़ार से पाँच सौ लड़के अपने स्वयं के खर्चे पर, वो उन्होंने पता नहीं कैसे कैसे हम लोगों ने चंदा इकट्ठा किया था, अपने स्वयं के खर्चे पर हम मामा जी के पास गए थे कि मामा जी हमारी आवाज़ को रखेंगे और सुनेंगे और समस्या का निराकरण करें करेंगे। लेकिन मामा जी ने समय तो दिया हमारे लिए, वो बात भी की थी, लेकिन थोड़ा दस पाँच मिनट का ही समय दिया था। उन्होंने बोला था कि हमारे मंत्रालय में कुछ मीटिंग है तो हमें जल्दी जाना है। हम मुलाकात मुला
क्या क्या मांग लेकर गए थे आप मुख्यमंत्री जी के पास?
मुख्यमंत्री जी के पास हम यही मांगने गए थे कि हमारी जो सीधी भर्ती है जो बंद हो गई हैं उनको पुनः चालू किया जाए, ताकि हमारे जो आदिवासी भाई हैं उनको नियुक्ति मिल जाए।
अभी तक सीधी भर्ती हुई क्या चालू फिर?
नहीं, अभी तक तो कोई सीधी भर्ती नहीं हुई थी, बनरक्षक की हुई, लेकिन वो भी अभी तक उनका कोई रिजल्ट नहीं आया है। पटवारियों की भी सीधी भर्ती के नाम पर जो फार्म लिए गए थे उनको वो भी फार्म अभी वापस आ रहे हैं। लड़के कह रहे थे कि भैया हमारे फार्म तो वापस आ रहे हैं, फिर हमें जो पैसा फार्म के लिए जो लगे थे उनके तो हमारे फालतू के पैसा गए। तो हम मामा जी से यही कहना चाहेंगे कि देखो हमारे जो मांगे, मांगने गए थे हम मामा जी के पास, उनको जल्दी से जल्दी पूरा नहीं किया गया। उन्होंने आश्वासन ही दिया था कि आपकी मांगों को पूर्ण किया जाएगा, लेकिन वो अभी तक ही चुनाव आ गए, लेकिन अभी तक कोई मांगे हमारी पूरी नहीं हुई है।
भाजपा सरकार से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने आपके हितों की रक्षा के लिए एक पैसा एक्ट भी लाया है। श्योपुर में पैसा एक्ट लागू करवाया उन्होंने। पैसा एक्ट में इतनी समितियाँ बनी हैं कि आपके सारे विवादों के निराकरण वहीं हो जाया करेंगे समितियों से। फिर आपको क्यों उनकी योजनाएँ अच्छी नहीं लग रही हैं?
जी, पैसा एक्ट बनाया, ये खुशी की बात है, क्योंकि उसमें हमारे अधिक हक अधिकारों की जो भी है लड़ाई है, वो उसमें सभी लड़ाई को मतलब पैसा एक्ट के माध्यम से हम सुलझा सकते हैं। लेकिन पैसा एक्ट लागू हो तो गया है जो, लेकिन हमारे कराहल विकास खंड में अभी इसको देखने के लिए कुछ भी नहीं। दोबारा एक्ट के माध्यम से हो क्या रहा है, देखो जल जंगल में जाते हैं, हमारी बहन बेटी माता बहनें जंगल में जाती हैं, फॉरेस्ट वाले उन पर लाठी चार्ज करवाते हैं, झूठे मुकदमे दर्ज करवा देते हैं। तो पैसा एक्ट के माध्यम से तो ये सभी अत्याचार होना बंद हो जाते। अभी तक अत्याचार बंद हुए नहीं है, लेकिन पैसा एक्ट लागू होने का मतलब ही नहीं है। सरकार को अभी तक ये देखने दिख ही नहीं रहा है कि आदिवासियों पर कितने अत्याचार हो रहे हैं। समिति जितनी भी पैसा एक्ट के माध्यम से बनी है वो सिर्फ कागज़ों में ही बनी है। हमारे आदिवासी भाई बहनों से पूछ लो कि कौन सी समिति के कौन अध्यक्ष है। पंचायत लेवल में आप देखो, मैं भी घूमा हूँ, मैंने हमारे गांव के लोगों से पूछा था कि पैसा एक्ट बना है उसकी समिति का आपकी पंचायत का कौन अध्यक्ष है। उन्होंने बताया कि हमें तो साहब पता ही नहीं है, सरपंच सेक्रेटरी ने उनके आदमियों को रख लिया है, उन्हीं को बना दिया है अपना अध्यक्ष सचिव, और अपने काम आसानी से वो करवा लेते हैं। अगर हम जैसे लोगों को अगर वो बनाए पढ़े लिखे युवाओं को, तो सरकार की जो योजना है वो अच्छी तरह चलें, और ऐसे लोगों को बना देते हैं सरपंच सेक्रेटरी पैसा एक्ट के माध्यम से, ताकि उन पर तो शान करवा लें, उनको पढ़ना लिखना आता नहीं है, शान करवा लें और अपना काम निकलवा लेते हैं। की तरफ से यही मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर हमारी मांगों को चुना मांगों को चुनावों से पहले पूरी नहीं की गई तो हम जनता के आशीर्वाद से और हमारे छात्र संगठन की तरफ से एक उम्मीदवार उतारेंगे, और वो अगर जीत गया तो हम उसी को अपना विधायक देंगे जो हमारी मांगों को मांगों पर खरे उतरे।
हमारे साथ हमारे साथ जुड़े थे छात्र संघ के नेता नेतराम देवरिया जी। इन्होंने तमाम सारी सरकार की योजनाएँ गिनाई और कहा कि योजनाएँ तो सरकार लागू करती है, लेकिन लोकल प्रशासन उन योजनाओं का क्रियान्वयन ठीक तरह से नहीं कर पा रहा है। काफ़ी इनमें रोष है इस बार। चुनावी मुद्दों के बारे में उन्होंने बताया, इनकी मांगें नहीं मानी गई तो ये सरकार को भी परेशानी आ सकती है इस चीज़ से। पैसा एक्ट के बारे में इनसे पूछा गया तो इन्होंने कहा कि पैसा एक्ट तो आया है, अच्छी चीज़ है, लेकिन उसका क्रियान्वयन भी ठीक तरह से यहाँ नहीं हो रहा है।